Vichitra Sakshi, ये पाठ है कक्षा दसवीं। शुरू से देखते हैं। पहला प्रश्न, कीदृशे प्रदेशे यानी किस तरह के प्रदेश में पद यात्रा यानी पैरों की यात्रा, पैदल यात्रा सुखावहा न, ठीक नहीं है, सुख वाली नहीं है, तो विजने प्रदेशे ऐसा लिखना पड़ेगा पूरा। विजने प्रदेशे, विजने प्रदेशे यानी विजने का मतलब जैसे जन के आगे वी लगा दिया, विरक्त जन, जहां जन ना हो वो विजन हो गया। तो विजने जिस विभक्ति में प्रश्न है उसी में आंसर विजने प्रदेशे आंसर हो जाएगा। अतिथि केन प्रबुद्धा, तो जो अतिथि था वो घर में सो रहा था तो वो कैसे प्रबुद्ध हो गया, जाग गया। तो केन में तृतीया विभक्ति है, इसका उत्तर भी जो होगा पादध्वनिना। अब किसके तो आपको पूरा लिखना चाहिए, चौरस्य, चौरस्य पादध्वनिना, ये यहाँ आ जाएगा ऐसा। इसके बाद कृशकाय कह आसीत, जो कृशकाय था वो कौन था, तो कृशकाय अभियुक्तः आसीत। इसके बाद देखते हैं न्यायाधीशः, न्यायाधीशः कस्मै कारागार दंडम आदिष्टवान, न्यायाधीश ने किसके लिए कारागार का दंड दिया, तो उन्होंने आरक्षिणी, चतुर्थी विभक्ति आरक्षी की ऐसे ही बनेगी, आरक्षिणे। कम निक्षा यानी किसके निकट, द्वितीय विभक्ति में आंसर देना होगा। मृत शरीरम आसीत, मरा हुआ शरीर किसके निकट था, तो राजमार्गम। अगला है अधोलिखितानां प्रश्नानाम उत्तराणि संस्कृत भाषया, संस्कृत भाषा में लिखना है। तो निर्धनः जनः कथम यानी कैसे वित्तम उपार्जितवान, निर्धन व्यक्ति ने कैसे वित्त को उपार्जित किया, तो निर्धनः जनः भूरि परिश्रम्य, भूरि यानी अधिक, परिश्रम यानी परिश्रम करके, वित्तम उपार्जितवान, निर्धन व्यक्ति ने बहुत अधिक परिश्रम करके वित्त को उपार्जित किया। अगला है जनः किमर्थम पदातिः गच्छति, जो जन है या व्यक्ति है वो किमर्थम यानी किस लिए, पदातिः गच्छति पैरों से जाता है, किस लिए पैरों से जाता है, तो जनः अर्थकार्श्येन, ये कार्श्येन यहाँ पर ठीक से लिखना पड़ेगा, कार्श्येन, कार्श्येन है ना, या के बीच में आधा सा, अर्थकार्श्येन पीड़िता, तो वो अर्थ यानी धन की कमी से पीड़ित होकर के, तो जनः किमर्थम धन की कमी, तो अर्थकार्श्येन पीड़िता बसयानं विहाय पदाति गच्छति, ठीक है, अर्थकार्श्येन पीड़िता ऐसा लिखना होगा। प्रसृते यानी फैले हुए, पसरे हुए, निशा के अंधकार में, तो प्रसृते यानी फैले हुए निशा के अंधकार में सकिम अचिंत्यत, वो अतिथि क्या सोचता है, तो प्रसृते निरांधकारे विजने, ये मिसप्रिंट है, विजने प्रदेशे पदयात्रा न स्वभावः। ये पूरी लाइन उसने सोची कि फैले हुए निशा के अंधकार में विजने प्रदेश यानी जन से रहित प्रदेश में पदयात्रा न स्वभावः। अगला वस्तुतः चौरः कः आसीत्? वस्तुतः चौरः आरक्षी आसीत्।
शरत काले प्रशस्यन्ते प्रदोषे चेन्दु रश्मियाँ, यानी इंदु रश्मियाँ जो होती हैं, चंद्रमा की जो किरणें होती हैं वो शरत काल में प्रशस्यन्ते और प्रदोषे।
इसके बाद देखते हैं जनस्य क्रंदनम निशम्य। जनस्य यानी लोगों का, क्रंदनम यानी रोना सुन करके, जनस्य क्रंदनम निशम्य आरक्षी किम उक्तवान?
तो जो प्रदोष होता है वो शाम का काल कहलाता है, संध्या काल। तो गोधूली बेला में चंद्रमा की जो किरणें होती हैं प्रशस्यन्ते यानी प्रशंसनीय होती हैं।
आरक्षी ने क्या बोला? लोगों का रोना सुन करके आरक्षी क्या बोला? इसके लिए कह रहे हैं जनस्य क्रंदनम निशम्य, लोगों का रोना सुन करके आरक्षी उक्तवान, आरक्षी बोला, रे दुष्ट, तस्मिन दिने, यानी उस अतिथि का, उस जन का रोना हुआ सुन करके जब वो कंधे पे दोनों रखे थे उस सब को, तो तब आरक्षी ने क्या बोला था, ये प्रश्न है।
इसके बाद जहाँ आपको क्या करना है, ये मातृभाषा में बताया है। ऋतुचर्या अधिकृत को ऋतु में किम किम करना चाहिए, किस ऋतु में क्या करना चाहिए। तो हेमंत ऋतु में दूध, दही, तेल, नए चावल, गर्म पानी का सेवन करना चाहिए हेमंत ऋतु में, ठीक है, ठंडे पदार्थ का नहीं।
तो तब आरक्षी ने बोला था रे दुष्ट, यानी अच्छे आदमी को गलत आदमी बोल रहा है, रे दुष्ट, तस्मिन दिने यानी उस दिन, त्वया अहम तेरे द्वारा मैं चोरिताया मंजूषाया ग्रहणात्, चोरी की मंजूषा के ग्रहण से वारिता यानी रोका गया।
इसके बाद शिशिर ऋतु में क्या करना चाहिए, कड़वे, तीखे यानी और कप कसैले कसैले आंवला टाइप और हल्के भोज्य पदार्थ का त्याग करना चाहिए तथा हवा रहित और गर्म रहने वाले घरों में रहना चाहिए, ठीक है।
इदानीम निज कृत्यस्य फलम भुक्षो, अब अपने काम का फल भोग।
बसंत ऋतु में क्या करना चाहिए, इस ऋतु में पेट की शुद्धि के लिए उल्टी आदि कार्य करना चाहिए बसंत ऋतु में, क्योंकि कफ बनता है तो वो अपच बनता है।
अस्मिन चौर्याभियोगे त्वं वर्षत्रयस्य कारागारदंडम लप्स्यसे। ये आंसर आ जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं, मति वैभवशालिनः दुष्कराणि कार्याणि कथम साधयन्ति।
रिष्ट, खट्टा, चिकना और मीठा युक्त भोजन से परहेज करना चाहिए। गरिष्ठ है ये ना, गरिष्ठ चिकना मीठा युक्त भोजन से परहेज होता है।
तो जो मति और वैभवशाली लोग होते हैं, ये बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है।
ग्रीष्म ऋतु में स्वादिष्ट ठंडे पेय, घी, दूध, धन, अनाज आदि का सेवन करना चाहिए, व्यायाम नहीं करना चाहिए, अपने आप भोजन पचता है।
वैभवशाली जो लोग होते हैं वो दुष्कराणि कार्याणि कथम साधयन्ति। मति वैभवशालिनः दुष्कराणि कार्याणि नीतिम युक्तिम समालंब्य लीलया एव साधयन्ति।
ग्री वर्षा ऋतु में क्या होता, कसैला, नमकीन, चिकनाई वाले खाद्य पदार्थ का सेवन करें।
नीति और युक्ति का समालंबन करके लीला से ही साध लेते हैं।
कसैला, नमकीन और चिकनाई वाले का सेवन, खट्टे पदार्थ तथा अशुद्ध जल सेवन से बचें वर्षा ऋतु में।
अगला तो ये महत्वपूर्ण इसलिए हो गया, नीति और युक्ति का आलंबन लेकर के ये लीलया एव नीतिम युक्तिम यानी नीति को और युक्ति को आलंबन करके लीलया यानी खेल खेल में भी दुष्कराणी कार्याणि कठिन कार्यों को, तो जो मति वैभवशाली लोग होते हैं यानी बुद्धिमान टाइप के लोग होते हैं, वो दुष्करण यानी कठिन कार्यों को कैसे साधते हैं, तो वो लीला से ही साध देते हैं, बाएं हाथ का खेल होता है, खेल में ही, यानी नीति युक्ति का आधार लेकर के।
शरद ऋतु में पित्त को शांत करने वाले मीठे, हल्के, तीखे पदार्थों का सेवन करें, स्वास्थ्य को हानिप्रद पदार्थों का सेवन ना करें। अब यहाँ पर आपको समास बताना है और विच्छेद लिखना है। अन्न च पानानी, अन्न पानानी, है ना, बहुवचन में बना दिया है, द्विवचन या बहुवचन में द्वंद्व समास ही बनता है। हेमंतश्च हेमंतः शिशिरः, हेमंतः शिशिरः च, तो ये द्वंद्व समास है, हेमंत शिशिरौ। हिमस्य आगमे षष्ठी तत्पुरुष हिमागमे, कायस्य अग्निम कायाग्निम, हिंदी भी हो जाएगी और समास भी।
अगला यहाँ आपको प्रश्न निर्माण करना महत्वपूर्ण प्रश्न है।
उसके अर्कस्य रश्मि अर्क रश्मि भी, ठीक है ना, षष्ठी तत्पुरुष हो जाएगा।
पुत्र द्रष्टुम, पुत्रम द्रष्टुम, यहाँ पर पुत्रम में कौन सी व्यक्ति हो गई, द्वितीय व्यक्ति हो गई।
उसके बाद आपको यहाँ पर बताना है पदार्थों को मेलन करना है।
तो द्वितीय व्यक्ति का किम के रूप की द्वितीय है, कम, तो कम द्रष्टुम, बिल्कुल सिंपल हो गया।
तो जैसे इन्होंने श्लेष्मा के आगे हवा रहती लिखा, रोक्षण के आगे बढ़ा हुआ लिखा, गलत जगह मीनिंग लिखा है, आपको सही मीनिंग लिखना है।
यहाँ देखो करुणा परोग्रही तस्मई, तस्मई में चतुर्थी व्यक्ति है, किम के रूप में कस्मई आ जाएगा, ये आ गया कस्मई, प्रश्नवाचक चिन्ह।
श्लेष्मा यानी कफ, रोक्षम यानी रूखापन, निवातम यानी हवा रहती है।
अगला देखेंगे चौरस्य, षष्ठी व्यक्ति है, कस्य हो जाएगा।
देखो निवातम की जोड़ी इससे बन जाएगी, तो निवातम को हमने यहाँ सही जगह लिखा है।
इसके बाद बंकिम चंद्र प्रथमा विभक्ति, यहाँ कहा हो गया।
पवन यानी हल्का नहीं होता, पवन यानी तो वायु होता है।
अगला देखेंगे सा भार वेदनया क्रदंती स्म।
तो पवन की जोड़ी किसी और से बनेगी।
और यहाँ भार वेदनिया में तृतीया है और ये स्त्रीलिंग का शब्द है तो किन के रूप का स्त्रीलिंग की तृतीया होगी?
पवन की जोड़ी बनेगी किससे? पवन की जोड़ी बनेगी बात से। देखो पवन की जोड़ी बात। निचिता, निचिता की जोड़ी यानी बड़ा हुआ, ठीक है ना।
कया। अगर यहाँ पुल्लिंग का शब्द होता तो यहाँ होता के, ठीक है।
यहाँ पर भारी लिखा है जो गुरु से बनेगी इसकी जोड़ी। गुरु मतलब भारी होता है, तो गुरु के सामने अपन ने भारी लिखा है।
अगला, उभौ सवम चत्वरे, चत्वरे एक स्थान है चबूतरे पर।
इस प्रकार से जोड़ियां हुई। लघु यानी हल्का, परंतु लघु की जोड़ी हल्का से इन्होंने बनाई है, जो कि यहाँ पर सेट नहीं होगी।
तो जब भी कोई स्थान होता है तो वहां पर क्या आता है? कुत्र आता है। आप कहेंगे सप्तमी विभक्ति है तो कस्मिन आना चाहिए, कस्मिन आना चाहिए, परंतु ये स्थान भी है, तो स्थान का नाम हो तो उसके स्थान पर प्रश्नवाचक जब आता है सब कुत्र आता है।
लघु यानी छोटा, हल्का यानी भार में हल्का होता है, ठीक है। और वासांसी की वस्त्र से ही बनेगी। ये यहाँ इस तरफ मैंने सही लिखे, इस तरफ ये प्रश्न में आए हैं जो कि गलत लिखे।
अगला प्रश्न है कि यथा निर्देशम उत्तर, जैसा निर्देश दिया वैसा उत्तर देना है।
तो इस प्रकार से आपने देखा, आशा है प्रश्न उत्तर समझ में आए होंगे। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।
आदेशम प्राप्य उभौ अचलताम, तो यहाँ पर कर्तृपदम क्या है? तो पूरी लाइन में कर्ता कौन है ये कहा है इन्होंने। कर्तृपद पूछा, पद यानी शब्द, कर्ता कौन है? अचलताम यानी चले, चलने का काम, उभौ यानी दोनों, यानी अतिथि और आरक्षी दोनों चले। अब यहाँ पर इस लाइन में पूछा एतेन आरक्षिणा अध्वनि यद उक्तम तद वर्णयामि। यहाँ पर मार्गे इस शब्द के लिए, मार्ग शब्द के लिए कौन सा शब्द प्रयोग हुआ है? तो अध्वनि मतलब होता है मार्ग, मार्ग में। करुणा परोग्रही तस्मै आश्रय प्रयच्छत, यहाँ तस्मै शब्द सर्वनाम पदम कस्मै प्रयुक्तम। करुणा पर ग्रही ने उसके लिए यानी अतिथि, अतिथि ये तस्मै शब्द है, ये जो सर्वनाम तस्मै शब्द ये किसके लिए प्रयुक्त हुआ है? ये हुआ है अतिथि के लिए, अतिथि है। वैसे ये प्रश्न महत्वपूर्ण आते नहीं है सीधे सीधे, पर संस्कृत समझने की दृष्टि से बहुत महत्वपूर्ण है। ततो असौ <coughs> तौ अग्रिमे दिने उपस्थातुम आदिष्टवान। <coughs> अस्मिन् वाक्ये क्रियापदम किम? तो आदिष्टवान क्रियापद हो गया। अगला, दुष्कराणि कर्माणि मते वैभवशालिना अत्र विशेषणम का किम? तो यहाँ पर दुष्कराणि, दुष्कराणि अपि कर्माणि, विशेष पद पूछा तो विशेष हो गया कर्माणि और विशेष हो गया दुष्कराणि, विशेषण हो गया दुष्कराणि, तो इसका हो जाएगा विशेष पद कर्माणि। संधि विच्छेद करना है और या संधि बतानी है, तो संधि दी उसका विच्छेद करिए। पदाति एव, पदाति एव, निषाधन अंधकारे निशांधकारे दीर्घ संधि, अभिआगतम यण संधि अभ्यागतम, है ना। उसके बाद देखेंगे भोजन अंते दीर्घ संधि, चौरा अयम विसर्ग संधि और फिर पूर्व संधि, गृहाभ्यंतरे दीर्घ संधि, लीलया धन एव वृद्धि संधि, यत धन उक्तम यत उक्तम, ये मैंने सारे पढ़ाए हैं। प्रबुद्ध अतिथि, प्रबुद्धोतिथि, विसर्ग संधि और पूर्व रूप संधि। यहाँ पर ये कहा है कि कौन से शब्द में कौन सा प्रत्यय है। बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है, अच्छे से देख लीजिएगा। महत्वपूर्ण प्रश्न में परिश्रम में कौन सा प्रत्यय है, तो ल्यप प्रत्यय है, ल्यप ऐसा लिखना है। फिर उपार्जित मान में कौन सा प्रत्यय है, कितबतु प्रत्यय है, कितबतु ऐसा लिखिए, ठीक है, ये कितबतु हो गया। दापई तुम में कौन सा प्रत्यय है, तुमुन प्रत्यय है, तुमुन ऐसा लिखिए, तुमुन। फिर प्रस्थिता में कौन सा प्रत्यय, यहाँ पर है किताब प्रत्यय, किता प्रत्यय ऐसा लिखिए। अब दृष्टुम में तुमुन हो गया, ये दृष्टुम में हो गया तुमुन, बिहाय में हो गया ल्यप प्रत्यय। जब भी आगे कोई उपसर्ग हो तो ल्यप होता है। पृष्ठमान में आप कहेंगे सत्रीसानच नहीं, कितवतु प्रत्यय है ना, ना मतुप है, वो सब शब्दों में होते हैं, धातु रूप में नहीं। प्रविष्टा, प्रविष्टा में कौन सा प्रत्यय हो जाएगा? किता प्रत्यय हो जाएगा। इसके बाद आदाय, आ उपसर्ग है एक, तो इसमें ल्यप प्रत्यय हो जाएगा। क्रोशितुम, क्रोशितुम में तुमुन प्रत्यय, नियुक्ता किता प्रत्यय, नीतवान तवान आया तो कितवतु प्रत्यय, निर्णेतुम तुमुन प्रत्यय, आदिष्टवान कितवतु प्रत्यय, और समागत्य में ल्यप प्रत्यय, और मुदिता किता प्रत्यय। इस प्रकार से शब्द देखे। अगला देखते हैं, वाक्यों को बहुवचन में परिवर्तित करिए, बिल्कुल सरल है। ते बसयानानि विहाय पदातिरेव गंतुम इच्छन निश्चय। यहाँ सा बहुवचन में परिवर्तित करना है तो सा बसयान, तो इसके लिए सा का बहुवचन होगा ते, और जब ये क्रिया रहेगी कर्ता हो जाएगा ते, तो क्रिया आएगी कृतवंता, और कुछ नहीं करना है। चौरा ग्रामे नियुक्ता राजपुरुषा आसीत, तो इसका बहुवचन करिए तो चौर का हो जाएगा चौरा, चौरा आसीत का हो जाएगा आसन, और कुछ नहीं करना है। राजपुरुषाह आसन ये कर दीजिए। इसके बाद आसित का आसन, जैसा सब जैसा कर्ता वैसी ही उसी वचन में क्रिया, तो कर्ता अगर बहुवचन का तो क्रिया भी बहुवचन की, तो कश्चिन चौरा की जगह हो जाएगा केचन चोरा, चौरा और प्रविष्टा, ये दोनों बहुवचन में हुए ना, कश्चन उसका विशेषण है। अन्य ध्यू यानी अन्य दिन, तौ न्यायालय स्व स्व पक्षम स्थापित बनतौ। अभी यहाँ पर द्विवचन, यहाँ पर भी द्विवचन है, इसका बहुवचन कर दो, अन्य दु ते स्थापितवन्तः, स्थापितवान, स्थापितवन्तौ, स्थापितवन्तः, इसके अनुसार क्रिया आ गई। अब यहाँ पर आपको रिक्त स्थान पूर्ण करना है तो बिल्कुल कीजिए। सह, अब जब कहीं स्थान से निकलते हैं तो पंचमी विभक्ति आती है, तो गृहात, घर से दूर हुआ ना, सह निष्क्रम यानी निकल गए, एक स्थान से जब दूर जाएंगे, जैसे वृक्ष से पत्ता गिरता है तो वृक्षात पत्रम, तो यहाँ आ जाएगी पंचमी गृहात। फिर गृहस्था अतिथि शब्दे आश्र आश्रयम प्रयच्छत, गृहस्थ जो था चतुर्थी लगानी तो अतिथि हो जाएगी। तौ न्यायाधिकारिण द्वितीया, तो ये द्वितीया ही है, न्यायाधिकारिण प्रति है ना, इसके न्यायाधिकारणम प्रति। इसके बाद चौर्याभियोगे, यह सप्तमी लगानी है इदम शब्द में, तो इदम की सप्तमी होगी अस्मिन। इसके बाद चौरस्य पादध्वनि शब्द में तृतीया लगानी, चौरस्य पादध्वनि ना, इस।